हेलो दोस्तों, मेरा नाम है deepakjha और स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस चैनल dynoscience। ये वाला देखो, इसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन रहने का, ठीक है, थोड़ा सा कैलकुलेशन। ट्वेल्थ क्वेश्चन का देखो यहाँ पे, calculate the resistance of a metal wire. हमें क्या निकालना है, तो ऐसे क्वेश्चन में मैंने आप लोगों को बताया था कि जब भी क्या होता है, जब भी आप लोगों को numericals वाले टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो पहले देख लो कि आपके पास दे क्या रखा है और निकालना क्या है। तो पहले देखो कैलकुलेट द resistance, हमें निकालना क्या है, resistance निकालना है, आर हमें फाइंड करना है। एक मेटल है जिसका वायर का लेंथ कितना है, लेंथ है दो metre. Area of cross section, area कितना दे रखा है, one point five five into ten raise to the power six metre पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, ये एरिया दे रखा है। इसके अलावा मैं बात करूँ आपको resistivity भी दे रखा है। resistivity को हम रो से डिनोट करते हैं, याद है, रो के से डिनोट करते हैं टू पॉइंट एट इंटू दस के पावर एट मीटर, ठीक है, ये दे रखा है आपको, ओम मीटर होगा ये, पता नहीं क्या दे रखा है, जो भी है दे रखा है, क्लियर है। अब आपको क्या करना है, आपको क्या निकालना है, resistance ही तो निकालना है। ये सब जो भी डाटा दे रखा था वो आपने लिख लिया, जो निकालना था वो भी लिख लिया। तो फॉर्मूला कौन सा लगता है इन सब के बीच में, एक फॉर्मूला याद होगा आपको, R equals to rho L by A. ये मैंने प्रोवाइड कर दिया है ग्रुप्स के अंदर, जुड़ के आप लोग ले सकते हो उसको, और ना मिले तो फिर कमेंट कर देना, फिर बता देना, मैसेज कर देना, मैं बता दूंगा, मैं दे दूंगा। R equals to rho L by A, बस क्या करना है, सिंपल सा पुट करो, रो के जगह पे मैं पुट कर दूं, यहाँ पे रो के जगह पे कितना पुट करूँ, टू पॉइंट एट इंटू दस के पावर एट, लेंथ कितना है दो मीटर दे रखा है तो दो, और एरिया कितना है one point five five into दस के पावर छः, ठीक है। अब इसको ले जाऊंगा मैं ऊपर की तरफ, ऊपर यदि ले जाऊंगा तो ये कितना हो जाएगा, दस के पावर माइनस छः ऊपर जाने पे, तो ये कितना हो जाएगा आठ और माइनस छः, तो ये बन जाएगा दस के पावर दो, ठीक है। इसके अलावा मैं बात करूँ तो टू पॉइंट एट को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना होगा, अट्ठाईस दूनी छप्पन, तो ये कितना हो जाएगा फाइव पॉइंट सिक्स, और नीचे क्या बच गया वन पॉइंट फाइव फाइव, है ना। ये उड़ेगा यहाँ पे दो जीरो आएंगे, ये उड़ेगा यहाँ पे एक जीरो आएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब इसको क्या करना, काटना है, वन फाइव फाइव को फाइव सिक्स जीरो से, तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव वन जा फाइव, ऐसे काटना है आपको, आप लोग कर सकते हो, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, टू जा टेन, ठीक है। तो अब क्या करना है आपको, इसमें इसको बचा कितना एक जगह लिख लो आप लोग इसको, ये आपको क्या करना, सॉल्व करना है। सॉल्व करने के बाद आप लोग इसको यहाँ पे लिख सकते हो कितना, one one two by thirty one और गुने दस के पावर कितना बचा है, टू बचा है। अब इकतीस को एक सौ बारह में भाग दो, ठीक है, तो वो यही आ जाएगा कुछ थ्री पॉइंट सिक्स के अराउंड आ जाएगा। कितना आ जाएगा ये, three point six into ten raise to the power two, ये हो जाएगा आपका क्या, ये हो जाएगा आपका resistance. resistance है तो इसका क्या हो जाएगा, ये ओम के अंदर क्या हो जाता है, ये आ जाता है, ठीक है। क्लियर है इतना, आई होप ये समझ में आया।